वे हैं मशीन डेली क्लिट शीट यह आपके सामने जो आपको दिखाई दे रहा है क्लिट का मतलब होता है सी से हो गया क्लीन ल से हो गया लुब्रिकेट ओब्लिक लीकेज देन है आई इंस्पेक्ट देन है टी टाइटन तो जो हमारी मशीन है बेस्किली अगर उसके अंदर जो का होने है उनको तोड़ा जाए तो यह चार केटरिजरी निकल के आती है कि हमने मशीन के अंदर साफ क्या करना है कहां कहां पर लुब्रिकेशन करना है या लिकेट चेक करना है कहां कहां हमने इंस्पेक्शन करना है मशीन के अंदर और कहां हमने टाइट करने ही जरुत है कसने की जरुत है डेली मशीन को शुरू करने से पहले ठीक है अब इसके अंदर क्या-क्या होना चाहिए, इसके अंदर होना चाहिए, date, machine, किस machine की बात हो रही है, operator, कौन इसको भर रहा है, daily machine के checkpoints होने चाहिए, operator के sign होने चाहिए, supervisor के sign होने चाहिए, after verification. अब machine click sheet को बढ़ने की जिम्मेदारी किसकी है, operator की, purpose क्या है इसका, autonomous maintenance की, swim जो है, machine maintain रहें, अगर उसको हम daily maintain रखें, जैसे की, हम bike वगएरा अगर अपनी daily clean रखें, तो वो ज़्यादा लंबे समय तक चलती है, साफ सुत्री रहती है, खर्चा कम मांगती है, वहीं हम उसको बस रगड़ते रहें, तो रास्ते में कहीं भी लेजा करके, खड़ा कर देगी, अब इसका format देख लेते हैं, maintenance click sheet का format कैसा देखता है, screen के उपर आपके maintenance checklist, यानि कि daily machine checklist, कुछ लोग इसको click sheet भी कहते हैं, उसका format आ चुका है, इसमें हमने क्या किया है, सारे task को चार कटेग में डिवाइड किया है, clean, lubricate, inspection, tighten, cleaning वाले task हैं, वो यहानिक दिया हमने कि वही machine के चितर सफाई करें, toggle पर oil grease ना हो, ठीक है, ऐसे ही हमने leakage और lubrication के point डाल दिये, ऐसे हमने inspection के डाल दिये, और ऐसे हमने tighten के डाल दिये, उपर machine का नाम नमर आ गया, ठीक है, यहाँ पर यह dates सारी, एक से करतिस, यहां मनता आ गया, ठीक है, अब जहां पर दो shift चलती है, वहां हमने A और B की combined sheet बना दी, कुछ लोग क्या गलती करते हैं, कि भाई सिर्फ A वाले की जिम्मेदारी है, B वाला नहीं करेगा, लेकिन दोनों को maintain करनी है, maintenance checklist, ठीक है, अब जब यह वाला point व को भी सुचित करेगा, कि भाईया, यह machine के अंदर problem है, जैसे हमने यहां लिखा भी है, shift शुरू होते ही, उपर बताए, checkpoint चेक करें, सही होने पर टिक करें, टिक करें, अन्यता, सही ना होने पर ठीक करने के बाद टिक करें, यह नहीं कि टिक मार दिया, supervisor मता दिया, उसको ठ दियार कर सकते हो, और लगी कहा होनी चाहिए, यह maintenance checklist, यह machine के ऊपर लगी होनी चाहिए, भरने की जिम्मेदारी किसकी है, operator की है, ठीक है, कुछ लोग इसको maintenance को देते हैं, मिंटरेंस वाला बदेगा, maintenance की जिम्मेदारी है, उसको cross check करने की, ठीक है, एक TPM का concept है न, I operate, I maintain, म मैं चला रहा हूँ तो मेरी जिम्मेदारी है, मिंटेन करने की, मैं अगर बैट चला रहा हूँ तो मेरा पड़ोसी या मेरा बड़ा भाही थोड़ी आएगा, उसको साफ करने के लिए, मैं कुछ करूंगा न, तो ऐसे ही यह autonomous maintenance के लिए, machine की kit sheet जो है, बनाई जाती है, उसको लाओ की आएगा है